Hey, good evening to all. Today's topic is on endomembrane system. Let's start. Endomembrane system. Endomembrane system के अंदर क्या आती है? हमारी चार ऑर्गेनेलीज आएंगी, Endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosome और वैक्यूल। ये चारों के चार इसके अंदर क्यों आते हैं? क्योंकि जो इनके फंक्शंस होते हैं, इन चारों के चारों ऑर्गेनेलीज के जो फंक्शन होते हैं वो क्या होते हैं, एक दूसरे से लिंक्ड होते हैं। तो हम सबसे पहले आज स्टार्ट करेंगे Endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum की अगर हम बात करते हैं, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है? टीनी सा और क्या होता है, ट्यूबलर सा, यानी कि छोटा सा होता है, और इसमें ट्यूब्स के क्या होते हैं, नेटवर्क्स होते हैं। ठीक है, जैसे कि इस डायग्राम में दिखाया हुआ है, ये ऐसे इसके क्या होते हैं, ट्यूब्स प्रेजेंट होती हैं। और ये साइटोप्लाज्म में क्या होता है, स्कैटर होता है। ये देखो, जैसे कि ये क्या है, न्यूक्लियस है, यहाँ पे क्या होगा, ये ऐसे Endoplasmic reticulum क्या होगा, प्रेजेंट होगा। Endoplasmic reticulum क्या करता है, जो इंट्रासेल्यूलर कंपार्टमेंट है, यानी कि ये हमारा सेल है, सेल के अंदर का क्या है, जो कंपार्टमेंट है, उसको ये डिवाइड करता है दो पार्ट्स में, ल्यूमिनल और दूसरा कौन सा होगा, एक्स्ट्रा ल्यूमिनल। ल्यूमिनल होगा जो होगा इनसाइड होगा Endoplasmic reticulum के, और जो एक्स्ट्रा ल्यूमिनल पार्ट होगा जो कि साइटोप्लाज्म वाला पार्ट होगा। ये देखो, ये हमारा एक सेल था, यहाँ पे न्यूक्लियस प्रेजेंट थी, और ये क्या है हमारा Endoplasmic reticulum. तो Endoplasmic reticulum के अंदर वाला पार्ट हमारा हो जाएगा, ये वाला पार्ट हमारा है ल्यूमिनल, और जो ये बाहर बाकी सारा का सारा बच्चा, ये कौन सा पार्ट है हमारा, एक्स्ट्रा ल्यूमिनल या फिर साइटोप्लाज्मिक। नेक्स्ट हमारे पास आते हैं Endoplasmic reticulum के टाइप्स। Endoplasmic reticulum हमारे पास दो टाइप के होते हैं, एक होता है रफ Endoplasmic reticulum, दूसरा होता है हमारे पास स्मूथ Endoplasmic reticulum. अगर हम रफ Endoplasmic reticulum की बात करते हैं तो ये रफ क्यों होता है, क्योंकि जो इसका सरफेस होता है, ये है हमारा रफ Endoplasmic reticulum, इसके सरफेस पे क्या होते हैं, ये राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, ये क्या है हमारे, ये इस पे क्या होता है, राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, इस कारण इसका सरफेस कैसा होता है, रफ होता है। और ये सिस्टर्ने कंपोज करता है। सिस्टर्ने क्या होते हैं, लॉन्ग से फ्लैट और अनब्रांच स्ट्रक्चर होते हैं। ये हमारे पास क्या है, सिस्टर्ने। ठीक है, और जो हमारा ये रफ Endoplasmic reticulum है, ये हेल्प करता है प्रोटीन की सिंथेसिस में। किसमें ये फॉर्म करेगा, हमारे जो Endoplasmic reticulum है उसमें प्रोटीन की फॉर्मेशन करेगा। ठीक है, अगर हम स्मूथ Endoplasmic reticulum की बात करते हैं तो उस पर राइबोसोम एब्सेंट होते हैं, कोई राइबोसोम प्रेजेंट नहीं होता, तो उसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, स्मूथ, क्योंकि उस पर कुछ भी प्रेजेंट नहीं है। और ये क्या करता है, ट्यूब्यूल्स कंपोज करता है। ट्यूब्यूल्स का मतलब है कि ब्रांच और मेम्ब्रेन बाउंड से स्ट्रक्चर, ये ऐसे ट्यूब्यूल लाइक से, और ये क्या होते हैं, ब्रांच स्ट्रक्चर क्या करता है, कंपोज करता है। और जो स्मूथ Endoplasmic reticulum है वो हेल्प करता है हमारी लिपिड की सिंथेसिस में। जैसे कि इस डायग्राम में दिखाया गया है कि ये वाला, ये क्या है हमारा न्यूक्लियस है, और ये हमारा क्या है, Endoplasmic reticulum. अब ये इस जो ये वाला पार्ट है इस पे क्या है, ये राइबोसोम प्रेजेंट है, तो हमने इस वजह से इसको क्या बोला, रफ Endoplasmic reticulum. और ये हमारा जो ये क्या है? ट्यूब्यूल्स प्रेजेंट है, इनके ऊपर कोई राइबोसोम प्रेजेंट नहीं है तो इस वजह से ये क्या है हमारा स्मूथ Endoplasmic reticulum. नेक्स्ट अगर हम इसके फ़ंक्शन की बात करते हैं Endoplasmic reticulum की, ठीक है? तो सबसे फ़र्स्ट तो क्या है, इसका ये इंपॉर्टेंट फ़ंक्शन ही है कि ये प्रोटीन और लिपिड की क्या करता है, सिंथेसिस करता है। प्रोटीन की सिंथेसिस हमारे पास कौन करता है? रफ Endoplasmic reticulum और लिपिड की सिंथेसिस हमारे पास कौन करेगा? स्मूथ Endoplasmic reticulum. और ये क्या करता है, इंट्रासेल्यूलर ट्रांसपोर्ट करता है। मान लो सेल है एक, ठीक है, सेल के अंदर ही अगर एक सेल है, सेल के अंदर क्या होता है, बड़ी सारी ऑर्गेनलीज प्रेजेंट होती है, तो ये क्या करता है, उन सारी की सारी ऑर्गेनलीज में क्या करता है, ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है। ये क्या करता है, डिटॉक्सिफिकेशन में हेल्प करता है, मतलब कि जो भी हमारे पास क्या है, टॉक्सिक सब्सटेंस होते हैं, ठीक है, उसकी क्या करता है, डिटॉक्सिफिकेशन करता है, और उसमें जो भी टॉक्सिसिटी प्रेजेंट है वो क्या हो जाती है, सारी की सारी रिमूव हो जाएगी। दूसरा ये हमारे पास करता है मेम्ब्रेन की फॉर्मेशन करता है, ठीक है, जितनी भी हमारी मेम्ब्रेन होती है, न्यूक्लियस की मेम्ब्रेन होगी या फिर बाकी किसी भी सेल की मेम्ब्रेन होगी, तो ये कौन फॉर्म करता है उसको, Endoplasmic reticulum. इसी वजह से Endoplasmic reticulum का दूसरा नाम हमारे पास क्या होता है, सिस्टम ऑफ मेम्ब्रेन। और ये इंक्रीज करता है मेटाबॉलिक जो रिएक्शन के रेट्स हैं उनको भी इंक्रीज करता है, क्योंकि देखो हमारा ये Endoplasmic reticulum होता है, ये कैसा होता है, ट्यूब लाइक होता है, और इसकी फॉर्म कैसी होती है, ऐसे ये ना फोल्डेड स्ट्रक्चर होते हैं इसके ट्यूब्स के, ठीक है। अब ये देखो ये क्या है, फोल्डेड फॉर्म में है, तो इसमें क्या होगा, जो सेल का सरफेस एरिया होगा वो क्या होगा, इंक्रीज होगा। मान लो अब ये है हमारे पास दो सेल हैं, ठीक है, अब अगर ये ऐसे बिल्कुल ऐसे सीधा सीधा लेटा होगा, ठीक है, तो तो ये सरफेस एरिया ज़्यादा लेगा। अब ये बिल्कुल ऐसे मुड़ तुड़ के ऐसे बैठा हुआ है कहीं पे, ठीक है, तो ये क्या लेगा, कम सरफेस एरिया लेगा। तो इसकी क्या ट्यूब लाइक फोल्डेड फॉर्म है, तो ये सेल का सरफेस एरिया क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। अब जितना ज़्यादा ये होगा वहाँ पे Endoplasmic reticulum होगा, तो राइबोसोम की अटैचमेंट भी क्या होगी, उतनी ज़्यादा होगी। अब अगर राइबोसोम अटैच हो रहे हैं तो वो किस चीज़ में हेल्प करेंगे, प्रोटीन की सिंथेसिस में, उतनी ज़्यादा हमारे पास फॉर्मेशन होगी प्रोटीन की। अब हमारी अगर प्रोटीन ज़्यादा ज़्यादा बन रहे हैं तो वहाँ पे एंजाइम की फॉर्मेशन भी क्या होगी, बहुत ज़्यादा ज़्यादा होगी, ठीक है, क्योंकि एंजाइम होते हैं वो भी क्या होते हैं, प्रोटीनियस होते हैं। अब अगर एंजाइम कहीं पे ज़्यादा है तो वहाँ पे मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ हो रही हैं, तो वो भी क्या होगी, उतनी ही ज़्यादा होगी। तो ये हमारी क्या थी, सबसे फर्स्ट ऑर्गेनेल थी Endoplasmic reticulum. अब अभी हम इसको आगे एक्सप्लेन करेंगे कि हमने इनको Endomembrane सिस्टम में क्यों कंसीडर किया, ठीक है। तो thank you.